हेलो एविवन, कैसे हैं आप सब लोग, स्वागत है आप सब का आपके अपनी यूट्यूब चैनल एजूकेशन एक्सपीरियन्स एक्सपो में फ्रेंड्स आज डिसकस करेंगे हम करेंट अफेर्स जन्वरी से जून 2021 के वीडियो सीरीज पार्ट नमबर 14 तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं आज के वीडियो का कोश्चन नमबर वन है निम्ड में से किस ट्रेंड का नाम बदल कर नेता जी एक्सप्रेस कर दिया गया है आपसान A. विक्रम सिला एक्सप्रेस, B. हावडा काल का मेल, C. पुरसोत्तम एक्सप्रेस, D. मैसूर सोलापूर गोल गुम्बज एक्सप्रेस आपका एंसर है आपसान B. हावडा काल का मेल भारती रेलवे ने नेता जी सुभाच चन्द बोस की 125 जैनती के मौके पर एक बड़ा एलान किया है इसके अनुसार हावडा काल का मेल नाम बदल कर अब नेता जी एक्सप्रेस कर दिया गया है एक जन्वरी 1866 को काल का मेल पहली बार चलाई गई थी उस वक्त इस ट्रेन का नाम था 63 अप हावडा पेसावर एक्सप्रेस चलिए फ्रेंट सब जानते हैं कि भारती रेलवे ने नेता जी के ही नाम पर इस ट्रेन का नाम रखने का फैसला क्यों किया है 18 जन्वरी 1941 को फिरंगियों को चक्मा देकर नेता जी सुभाज चन्बोस इसी ट्रेन पर धनबाद जिले के गोमो जंसन से सवार होकर निकले थे नेता जी की यादों से जुड़ी होने के कारण ही रेलवे ने कालका मेल का नाम करण नेता जी एक्स्प्रेस के रूप में किया है नेक्स्ट कोशन है किस राज सरकार ने हाली में महत्मा गांधी राष्टी ग्रामीड गारंटी अधिनियम यानी मन्रेगा के तहत कारदियूसों की संख्या को मौजूदा सौ दिनों से बढ़ा कर एक सो पच्चास दिन करने की गोशना की है ओप्सन ए है जारखंड, बी दिल्ली, सी उत्राखंड, यडी पंजाब एंसर है ओप्सन सी उत्राखंड राज सरकार उत्राखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री तिरवेंद सिंग रावत ने मन्रेगा के तहत कारदियूसों की संख्या को सौ दिनों से बढ़ा कर अब एक सो पच्चास दिन करने की गोशना की है मन्रेगा का कार वर्स 2005 में पारित किया गया था मन्रेगा का उद्देश ग्रामीर छेत्रों में आजीवी का सुरच्चा प्रदान करने के लिए सौ दिनों का रोजगार प्रदान करना है नेक्स्ट IPL टीम राजस्थान रोयल्स ने किस खिलाडी को टीम का नया कप्तान नियुक्त किया है Option A है दिनेश कार्थी को, B. ओसेन थॉमस को, C. अंकित राजपूत को या D. संजु सैमसन को अब के एंसर होगा Option D. संजु सैमसन को इंडियन प्रीमियर लीग यानि IPL टीम राजस्थान रोयल्स ने संजु सैमसन को अपनी टीम का नया कप्तान नियुक्त किया है Next है Question No.4 Global Fire Power Index 2021 में चौथा इस्थान निम्ण में से किस देश को प्राप्त हुआ है Option A है भारत को, B. नेपाल को, C. रूस को, या D. बांगला देश को Answer है Option A. भारत को Global Fire Power ने दुनिया की सभी ताकतवर सेनाओं की एक लिस्ट जारी की है इस लिस्ट में इस साल 133 देशों को सामिल किया गया है जिसमें भारत चोथे इस्थान पर है Global Fire Power की इस साल यानि 2021 की लिस्ट में अमेरिका की सेना को दुनिया की सभी ताकतवर सेना बताया गया है जबकि रूस को दूसरे इस्थान पर और चीन को तीसरे इस्थान पर रखा गया है आईए फ्रेंड सब जानते हैं Global Fire Power क्या है Global Fire Power किसी देश की सेन ताकत के बिविन पहलों को ध्यान में रखकर इस लिस्ट को तयार करता है इसमें रच्छा बजट, आदुनिक हतियारों और सैनिकों की संख्या समेत कई फैक्टरों के आधार पर रैंकिंग तैंकी जाती है नेक्स्ट कोशन गुजराज सरकार ने हाल ही में Dragon Food का नाम बदल कर क्या रखने की घोशना की है आपसन A है कमलम फ्रूट, B गेंदा फ्रूट, C गुलाबम फ्रूट, यदी सूरज मुखी फ्रूट आपका एंसर होगा आपसन A कमलम फ्रूट गुजराज के वर्तमान मुखी मंत्री विजे रूपाणी ने बताया कि राज सरकार ने Dragon Food का नाम बदल कर अब कमलम फ्रूट करने का फैसला किया है Dragon Fruit को Super Fruit भी कहा जाता है और यह देखने में काफी आकरसक लगता है Cactus प्रजाती के पौधे में यह फल उगता है और सरीर की रोग प्रतिरोधक चमता यानि Immunity को बेहतर करने के लिए लोग इसे खाते है Friends अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें Thank you Next फिलिस्तीन कितने वर्सों के बाद साल 2021 में अपना पहला राष्टी चुनाओ आयोजित करने के लिए तयार हुआ है Option A है 10 साल के बाद B 14 साल के बाद C 20 साल के बाद D 25 साल के बाद Friends आपकी जनकारी के लिए बता दें कि फिलिस्तीन ने काफी टाइम से कोई भी राष्टी चुनाओ नहीं करवाये थे इस साल यानि 2021 में कई सालों के बाद उसने अपने यहां राष्टी चुनाओ करवाया है आपके पास यह चारों आपसन्स दिये गए हैं आपको बताना है कि उसने कितने साल बाद राष्टी चुनाओ करवाये हैं आपका एंसर होगा आपसन B 14 साल बाद फिलिस्तीन ने 14 वर्सों के लंबे समय के बाद वर्स 2021 में अपना पहला राष्टी चुनाओ आयोजित किया है इस साल होने वाले चुनाओं में संसदी, राष्टपती और राष्टी परिशत के चुनाओं को सामिल किया गया है फिलिस्तीन के वर्तमान राष्टपती महमूद अप्वास ने इस संबंद में एक डिगरी पर हस्ताक्षर किये हैं जिसके अनुसार संसदी चुनाओं 22 मई को आयोजित किये गये जबकि राष्टपती चुनाओं के लिए 31 जुलाई और राष्टी परिशत चुनाओं के लिए 31 अगस्त की तारीख तै की गयी थी इसके साथ ही फिलिस्तीनी राष्टपती ने चुनाओं समीत सही देस के सभी राज्यों को सभी सहरों में लोग तांत्रिक चुनाव प्रक्रिया सुरू करने का निर्देश दिया है नेक्स्ट नेताजी सुबाद चन्द बोस की जैनती को केंद्र सरकार ने किस दिवस के रूप में मनाय जाने की घोशना की है केंद्र सरकार ने हर साल 23 जन्वरी यानि नेताजी सुबाद चन्द बोस के जन्म दिन को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है ताकि राष्टी और अंतर राष्टी इस तर पर उनका सत्कार किया जा सके सुबाद चन्द बोस आजाद हिंद भोज के संस्थापक भी थे नेक्स्ट विश्व सामाजीक न्याए दिवस निम्ड में से किस दिन मनाया जाता है विश्व सामाजिक न्याई दिवस निम्ड में से किस तिन मनाया जाता है? आपके एंसर होगा आप्शन D 20 फर्वरी को पूरी दुनिया में 20 फर्वरी को विश्व सामाजिक न्याई दिवस मनाया जाता है इसका मुखे उद्देश व्यक्ति विशेश में बिना किसी भेदभाव और असमानता के समान अधिकार देना है इसके साथ ही लोगों को सामाजिक न्याई और समानता के प्रति जागरू करना है वर्स 2009 में इस दिन को पहली बार वर्ड सोसल जस्टिस डे के रूप में मनाया गया था विश्व सामाजिक न्याई दिवस की हर साल एक धीम रखी जाती है इस साल यानी 2021 की धीम है A Call for Social Justice in the Digital Economy कोशन नमबर नाइन है किस राजी के मुख्य मंत्री को स्कोच चीफ मिनिस्टर आप दा इयर पुरुसकार से सम्मानित किया गया है Option A है आंधु प्रदेश, B. राजस्थान, C. दिल्ली, D. करनाटक Answer है Option A आंधु प्रदेश आंधु प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री है Y.S. जगन मोहन रेड़ी इनी को इसको चीफ मिनिस्टर आप दा इयर पुरुसकार से सम्मानित किया गया है Next है Question No. 10 Option A हाल ही में किस राजसरकार ने गरीबों और निराश्थितों के लिए रियायती पका हुआ भोजन उपलब्द कराने है तुमा कैंटीन का सुभारंब किया है Option A है बिहार, B. पस्चिम बंगाल, C. जारखंड, D. उत्तरप्रदेश आपका सही जवाब होगा, Option B. पस्चिम बंगाल पस्चिम बंगाल की मुख्य मंत्री मम्ता बनर जी ने 5 रुपए की मामूली लागत पर गरीबों और निराश्थितों के लिए रियायती पका हुआ भोजन उपलब्द कराने के लिए मा कैंटीन का सुभारंब किया है आए जानते हैं मा कैंटीन के योजना के बारे में इस योजना के तहट राज सरकार कैंटीन में प्रतिव्यक्ति भोजन के लिए 15 रुपए की सबसिटी देगी जबकि लोगों को सिर्फ 5 रुपए का भुक्तान करना होगा आज की वीडियो में हमने करेंट अफेयर्स के 10 कोस्टन को डिसकस किया है अब डिसकस करेंगे हम इंपोर्टेंट पॉइंट्स जीके के 10 कोस्टन को तो चलिए फ्रेंड्स ये कोस्टन भी देख लेते हैं आई होप ये भी आपके लिए काफी हेल्फ फूल होंगे पॉइंट नंबर वन है संसार का सबसे बड़ा मंदिर कहां इस्थीत है एंसर है कमबोडिया में नेक्स्ट भारत में वीर्था के लिए दिये जाने वाला सर्वोच पुरुसकार कौन सा है एंसर है परमवीर चक्र नेक्स्ट भारत का प्रथम पर्माड उर्जा रियक्टर कौन सा है एंसर है अपसरा नेक्स्ट एक किलो बाइट कितने बाइट के बराबर होता है एंसर है दस्सो चौबिस बाइट नेक्स्ट आटो बायोग्राफी पुष्टक किसने लिखी है एंसर है पंडित जवाहर लाल नहिरू ने नेक्स्ट अंतर राष्टी न्यायले के न्याय दीशों का कारिकाल कितने वर्सका होता है एंसर है नौ वर्सका नेक्स्ट है देश में सबसे ज़्यादा एटियम किस बैंक के है एंसर है SBI बैंक के नेक्स्ट सत्रंज के बोर्ड में खानों की कुल संख्या कितनी होती है एंसर है 64, 64 नेक्स्ट है आल इंडिया रेडियो को आकासवाडी का नाम किस वर्स दिया गया था एंसर है वर्स 1957 में और आज के वीडियो का लास्ट कोश्चन है कोश्चन नमबर टेन सैन्यूक्त राष्ट दीवस कब मनाया जाता है एंसर है 24 अक्टूबर को थाइंक्स पूर वाचिंग फ्रेंड्स अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और आगे ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल एजुकेशन एक्सपीरियेंस एक्सपो को सब्सक्राइब करें थाइंक्यू सो मच्छ अल दे बेस्ट